योगसेक, क्या चीज़ होती है? बहुत पार पेशिंस कन्फ्यूस रहते हैं, सोनोग्राफी की रिपोर्ट में लिखा होता है, योगसेक सीन, योगसेक नॉट सीन, और उनलोगों को बहुती है टेंशन हो जाती है कि योगसेक दिखर रहा है, तो यह नॉर्मल है यह नहीं और नहीं दिख रहा है, तो क्यों नहीं दिखाई दे रहा है? तो बेसिकली योगसेक क्या फंक्शन होता है और क्या इसकी इंपोर्टन्स होती है सोनोग्राफी के अंदर वही हम आ जहां पेडिटेल में जानेंगे, मैं डॉक्टर दीप्टी जन, गर्नेकलोजिस्ट तो बेसि फिर समालागर को हम आपको ठीटार के वही है, जर भी में बसाप प्रभ मासंषन होता है, तो भी में मैं इंप सबासेक में आपको प्रपा है नीचे से विजाइना के सोनोग्राफी की जाती है तो हम चीजों का फोड़ा जल्दी आइडिया लगता है क्योंकि वहां से जब चेक करते हैं तो बच्चेदानी थोड़ी पास में होती हैं और हमें ज्यादा एज़ी चीजों नजर आती हैं तो आते हैं पहले ट्रांस एब्डॉमिनल सोनोग्राफिय जब करते हैं तो उसके अंदर गेस्टेशनल साक जब 20 mm का पहुंच है जब 20 mm से यूजुली पहले ही हमें योगसेक नज़र आ जाता है लगबग साथ हफते की प्रेगनेंसी तक और गेस्टेशनल साक की साइज 20 mm ज जब 20 mm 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 नॉर्मली छेसाथ हफते तक हम एक्सपिक करते हैं कि योगसेक और फीटल पूल आ जाना चाहिए अगर इनमें से कोई भी चीज छेसाथ हफते की प्रेगनसी हो चुकी है और ना योगसेक दिख रहा है ना ही फीटल पूल दिख रहा है यहां आपको लगा हो चेसाथ हफते हो पर हुए चाह पाश हफते ही है यह जोगसेक कारण भी हो सकता है कि योगसेक में नहीं नजर आ रहा हो और दूसरी पॉसिबेटी होती है कि तो बश्य है प्रेगनसी तो है लेकिन उसके अंदर अब्रो नहीं कर रहा है पच्चा ब्रो नहीं कर रहा है और यह प्रेगनसी आगे बनने वाली नहीं है यह मिस्कारश में लैंड़ बाली है तो इन दोनों में से कौन सी चीज है यह एक रॉन काल्कुलेशन ओफ टेट्स है या फिर एक एक अनेम्बराणिक प्रेग्मेंसी है इसका कंफर्मेशन हमें होता है जब हम जो सोनोग्राफी होती है मुझे रिपीट करके नि योग से कब धिया है यह इसके न हांतों है उन प्रेग्सक कहा है दॉपूं हम पर दोर्म हांतों हम उगाए है यह यह वह देखे ली कर प्रेग्दि एक और हिर दोनी' हमें पता चलता है कि यह जो intrauterine pregnancy है जो बच्चे दानी के अनल जो pregnancy है वह किसे भी परदारता है pseudo-gestational sack नहीं है वो एक actual intrauterine pregnancy है तो एक actual intrauterine pregnancy को हम pseudo-gestational sack से differentiate हम योग से के दुवारा कर पाते हैं योग सेक का basically जो size होता है वे 6 mm से छोटा होता है और वे है एक spherical structure की तरह दिखाई देता है योग सेक का main function होता है embryo growing baby को nutritionally provide करना तो योग सेक एक बहुत ही important structure है और इसका sonography के अंदर दिखना या नहीं दिखने का इक बहुत ही important role है मैं अगर आपको brief में बताओं लेट शेयर में conclude करके बोलूं तो आख फुक समझने की क्या ज़रूत है कि अगर आप इच्छे साथ हफते के वे pregnancy पे सोनोग्राफी की गई है और आपको दो हफते बाद सीन सोनोग्राफी को रिपीट कराने की ज़रूत रहेगी कि तब योग साथ होता है या नहीं होता है अगर आप यह हो जाता है वेल इंगोड और अगर नहीं होता है तो अगर आपको इसके लाव कोई और कन्फूजन हो तो आप कमेंट वाक्स में लिपके हमसे पूछ सकते हैं चैनल को सब्सक्रीब कीजिए धन्यवाद